नमस्कार दोस्तों, जब से TEAM INDIA WTC का फाइनल हारी है तभी से TEAM INDIA ने कुछ सवालों को जन्म दे दिया है और उन सवालों से हर किसी के मन में TENIONS जो हैं वो पैदा हो रही हैं, क्योंकि इस साल WTC का फाइनल हम ऑलरेडी हार चुके हैं। एक ICC ट्रॉफी जो है वो TEAM INDIA के हाथों से निकल चुकी है और दूसरी ICC ट्रॉफी जो है वो इंडिया के दरवाजे पर खड़ी है, यानी कि WORLD CUP 2023 जो कि होना है इंडिया में ही। तो WORLD CUP से पहले TEAM INDIA के लिए, कप्तान ROHIT SHARMA के लिए, कोच राहुल द्रविड़ के लिए क्या-क्या चुनौतियां हैं, क्या-क्या टेंशन है जो WTC final TEAM INDIA ने हारा है, उसके बाद कौन सी नई TENIONS को जन्म दे दिया है TEAM INDIA ने, उसके बारे में बात करेंगे, डिटेल एनालिसिस करेंगे। तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और उससे पहले अगर आपने अभी तक Subscribe नहीं किया है चैनल को तो Subscribe करना मत भूलिएगा। सीधे कौन सी बड़ी टेंशन है TEAM INDIA के लिए उस पर रुख करते हैं। ये देखिए, WORLD CUP से पहले TEAM INDIA की TENIONS। सबसे पहले नंबर 4 पर कौन करेगा बैटिंग, उसके बाद कौन करेगा विकेट कीपिंग, तीसरी बड़ी टेंशन है कौन होंगे 3 फास्ट बॉलर्स, चौथी है कौन होंगे 2 स्पिनर्स और पांचवी और जो कि सबसे अहम टेंशनों में से एक है कि कौन-कौन से आपके बैकअप प्लेयर्स होने वाले हैं, कौन होंगे बैकअप में। तो सबसे पहले बात करेंगे नंबर 4 पे कौन करेगा बैटिंग। अब देखिए नंबर 4 की जहां तक हम बात कर लेते हैं, 2019 WORLD CUP से ही नंबर 4 का ये जो स्पॉट है बड़ा ही इंपॉर्टेंट रहा है, क्योंकि नंबर 4 पर जिस तरीके से 2019 WORLD CUP में कोई भी प्रॉपर स्पेशलिस्ट बल्लेबाज ना होने के कारण हमने 2019 WORLD CUP सेमीफाइनल में हार का सामना करना पड़ा था और उसके बाद से ही नंबर 4 जो है वो सबसे इंपॉर्टेंट स्पॉट बन गया है TEAM INDIA की प्लेइंग 11 में। तो नंबर 4 के लिए हमारे पास आखिरकार ऑप्शंस कौन-कौन है, सबसे पहले उन पर डाल लेते हैं नजर। देखिए ये है नंबर 4 के लिए ऑप्शन श्रेयस अय्यर, केएल राहुल, सूर्यकुमार यादव और संजू सैमसन। अब श्रेयस अय्यर की बात करें, केएल राहुल की बात करें, दोनों ही इंजर्ड चल रहे हैं। हालांकि कुछ रिपोर्ट्स ऐसी हैं कि दोनों WORLD CUP से पहले TEAM INDIA में वापसी कर जाएंगे, लेकिन उसके बावजूद नंबर 4 पर इन दोनों ही खिलाड़ियों में से कौन रहेगा। वहीं आप श्रेयस अय्यर की बात करें तो श्रेयस अय्यर का पिछले साल सबसे बेहतर प्रदर्शन रहा था नंबर 4 के स्पॉट पर और हमें काफी लंबे समय बाद कोई ऐसा प्लेयर मिला था जो नंबर 4 पर लगातार अच्छी परफॉर्मेंसेस दे रहा था। लेकिन श्रेयस अय्यर क्योंकि इंजर्ड हो गए हैं और WORLD CUP से पहले रिकवरी का जो टाइम है, अभी तो रिहैब चल रहा है श्रेयस अय्यर का, लेकिन WORLD CUP से पहले मैच फिटनेस कैसी रहेगी श्रेयस अय्यर की, क्योंकि डायरेक्ट अगर कोई खिलाड़ी इंजरी से फिट हुआ है, रिकवर हुआ है, उसे आप डायरेक्ट मैच नहीं खिला सकते हो, तो उससे पहले श्रेयस अय्यर को कुछ मैचेस मिलने चाहिए और उसके बेसिस पर ही यह तय होगा कि नंबर 4 पर क्या श्रेयस अय्यर खेल पाएंगे या नहीं खेल पाएंगे। क्योंकि आप ऐसे ही श्रेयस अय्यर को हो या केएल राहुल हो, नाम बहुत बड़े-बड़े हैं लेकिन फॉर्म बहुत ज़्यादा मैटर करेगी, क्योंकि हमने WTC का फाइनल भी हारा है और पिछले 10 सालों से कोई भी ICC ट्रॉफी हम जीत नहीं रहे हैं। किस वजह से?
क्योंकि हमारे प्लेयर्स जो हैं बड़े मैचेस में फॉर्म नहीं दिखाते हैं, फॉर्म नहीं दर्शाते हैं, चोक कर देते हैं। श्रेयस अय्यर के अलावा केएल राहुल बहुत बढ़िया ऑप्शन है हमारे पास, लेकिन रिसेंट फॉर्म अगर आप केएल राहुल की देखें ODI फॉर्मेट में अच्छी रही है, लेकिन आप चाहे टी ट्वेंटी फॉर्मेट की बात कर लें, टेस्ट फॉर्मेट की बात कर लें, जो मैच फॉर्म की हम बात करते हैं, कहीं ना कहीं केएल राहुल उसमें पीछे नजर आते हैं। हालांकि ODI फॉर्मेट अच्छा खासा गया है केएल राहुल का, चाहे उन्होंने ओपनिंग की हो या फिर केएल राहुल ने लोअर मिडिल ऑर्डर या मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी की हो। तो नंबर चार के लिए केएल राहुल आपके पास एक ऑप्शन है। फिर उसके बाद सूर्यकुमार यादव और संजू सैमसन आपके पास एक और ऑप्शन मिल जाता है। वहीं सूर्या की हम बात करें, देखिए T twenty format number one batter, T twenty specialist, mister three sixty, team India के नए थ्री सिक्सटी बल्लेबाज। लेकिन जब बात आ जाती है ODI फॉर्मेट की, तब कहीं ना कहीं सूर्यकुमार यादव जो हैं वो पीछे नजर आते हैं। आपको याद ही होगा जो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सीरीज हुई थी जहां पर लगातार तीन डक सूर्या ने बनाए थे। अब WORLD CUP जैसे बड़े टूर्नामेंट में जहां सूर्यकुमार यादव को इतना ODI खेलने का अनुभव नहीं है, जिन्हें स्पेशलिस्ट ODI प्लेयर नहीं बुलाया जाता है, जो कि टी ट्वेंटी के स्पेशलिस्ट प्लेयर है, वहां पर इतने बड़े टूर्नामेंट में क्या सूर्यकुमार यादव के ऊपर नंबर चार पर दांव लगाया जाएगा या नहीं लगाया जाएगा? हालांकि सूर्या WORLD CUP में खेले ये तभी पॉसिबल है उस सूरत में जब श्रेयस अय्यर या केएल राहुल में से कोई आपके लिए नंबर चार पर नहीं खेल रहा है। वहीं सूर्या के अलावा संजू भी आपके पास एक ऑप्शन है। वेस्टइंडीज दौरे के लिए जो टीम का सिलेक्शन हुआ है वहां पर संजू का नाम उस टीम में है और संजू को TEAM INDIA और सिलेक्टर्स आगे के फ्यूचर के लिए लगातार देख रहे हैं। अब संजू क्या WORLD CUP की टीम का हिस्सा होंगे या नहीं होंगे, क्योंकि विकेट कीपिंग में भी आपको देखना पड़ेगा कि अगर संजू को हम खिला रहे हैं तो विकेट कीपिंग भी उन्हीं से कराई जाए। हालांकि संजू की परफॉर्मेंसेज अगर आप देख लें ODI फॉर्मेट में, हालांकि मौके इतने लगातार नहीं मिले, लेकिन जितने भी मौके संजू को मिले हैं उसमें संजू ने ठीक ठाक परफॉर्मेंसेज जो है वो दी हैं। तो ये है नंबर चार के लिए हमारे पास ऑप्शंस। नंबर चार में श्रेयस अय्यर, केएल राहुल, सूर्यकुमार यादव और संजू सैमसन। अब WORLD CUP से पहले हर बार जब हम कोई भी ICC ट्रॉफी खेलने जाते हैं तो नंबर चार हमारा सबसे अहम स्पॉट होता है और इन्हीं चार खिलाड़ियों पर नंबर चार की जिम्मेदारी होने वाली है, क्योंकि अगर किसी दिन आपका टॉप ऑर्डर फ्लॉप होता है तो नंबर चार का ही प्लेयर आपके लिए मैच निकालता है। वहीं अगली बड़ी समस्या क्या है TEAM INDIA के लिए, ये देखिए, कौन करेगा विकेट कीपिंग। अब कौन करेगा विकेट कीपिंग, अब देखिए इसका आंसर क्या है आपके पास, विकेट कीपिंग के ऑप्शन क्या-क्या है, ईशान किशन, संजू और केएल राहुल। अब देखिए ये तीन ऑप्शन है। जब से ऋषभ पंत का वो एक्सीडेंट हुआ है उसके बाद से ऋषभ पंत का ना होना TEAM INDIA के लिए खामियाजा बन चुका है, क्योंकि हमने डब्ल्यूटीसी फाइनल में भी ये देखा ऋषभ पंत की याद बहुत ज्यादा आई और बीच में जब बायलैटरल सीरीजेस भी हुई हैं, चाहे आईपीएल की हम बात कर लें, ऋषभ पंत को हर किसी ने याद किया है, क्योंकि जिस तरीके का खेल ऋषभ पंत दिखाते थे मैदान पर। अब ऋषभ पंत, क्योंकि इतनी सारी रिपोर्ट्स हैं वो यही बोलती हैं कि WORLD CUP से पहले ऋषभ पंत जो हैं वो फिट नहीं हो सकते हैं और वो WORLD CUP 2023 मिस करने वाले हैं। तो ऋषभ पंत के अलावा हमारे पास कौन-कौन से विकेट कीपिंग के ऑप्शंस हैं?
ये देखिए ईशान किशन है, संजू है, अब केएल राहुल है। अब देखिए ईशान किशन जो कि आपके लिए ओपनिंग करते हैं, एक ओपनिंग का बैकअप साबित हो सकते हैं। अगर आप ईशान से ओपन विकेट कीपिंग करवाते हैं तो फिर ईशान को आपको ओपनिंग में नहीं खिलाना पड़ेगा, ईशान को आप लोअर मिडिल ऑर्डर में खिला सकते हैं, क्योंकि ओपनिंग तो आपके लिए शुभमन गिल और कप्तान ROHIT SHARMA करेंगे। ऐसे में ये एक बड़ी टेंशन है कि ईशान के साथ विकेट कीपिंग के लिए जाएं, फिर उसके बाद संजू आ जाते हैं, जो कि संजू यहां पर थोड़े फिट हो जाते हैं क्योंकि वो मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी कर लेंगे और वो विकेट कीपिंग का भी एक ऑप्शन बनते हैं। लेकिन संजू को आप WORLD CUP में क्या खिलाएंगे, इसके ऊपर भी बहुत बड़ा सवाल है। वेस्ट इंडीज दौरे पर आपने जरूर संजू को मौका दिया है, लेकिन हमने अक्सर देखा है संजू के साथ ऐसा ही होता है जब कोई बड़ा टूर्नामेंट आता है या जब उन्हों जब वो एक आध मैच में खराब परफॉर्मेंस करते हैं, तुरंत संजू जो है वो टीम से बाहर हो जाते हैं। तो क्या WORLD CUP से पहले संजू अच्छी परफॉर्मेंसेस दे पाएंगे और क्या WORLD CUP में संजू को खिलाया जाएगा, इसके ऊपर भी बहुत बड़ा सवाल है। और वहीं केएल राहुल, तीसरा जो विकेट कीपिंग का ऑप्शन है वो हमारे पास केएल राहुल का है। देखिए केएल राहुल सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क केएल राहुल के ऊपर ये है, क्या वो फिट हो पाएंगे WORLD CUP से पहले या नहीं। अभी एनसीए में केएल राहुल का रिहैब जो है वो चल रहा है और इस रिहैब में केएल राहुल अच्छी रिकवरी जो है वो कर पा रहे हैं, लेकिन यही सवाल है जो इंजरी केएल राहुल को हुई है और फिर वहां पर बात आ जाती है कि WORLD CUP से पहले क्या आप खेल पाएंगे। एशिया कप में रिपोर्ट जो है वो सामने आ रही है कि एशिया कप में केएल राहुल की वापसी हो सकती है। फिर मैच फिटनेस देखी जाएगी केएल राहुल की, तो केएल राहुल के ऊपर भी अभी सवाल है क्या WORLD CUP में उन्हीं के साथ जाया जाएगा विकेट कीपिंग के तौर पर या कोई विकेट कीपर स्पेशलिस्ट उसे लेकर आया जाएगा TEAM INDIA में WORLD CUP से पहले। ये एक बहुत बड़ी टेंशन है। अब अगली टेंशन की ओर आ जाते हैं। ये देखिए कौन होंगे तीन फास्ट बॉलर्स। अब देखिए जिस तरीके से फास्ट बॉलिंग की अब खदान बोली जा रही है TEAM INDIA को, क्योंकि चाहे आप आईपीएल देख लें, हर कोई फास्ट बॉलर जो है वो अच्छा कर रहा है। इस साल आप आईपीएल में देख लें, बहुत से फास्ट बॉलर्स ने अपना नाम बनाया, लेकिन इंडियन स्तर पर सीनियर लेवल पर कितने फास्ट बॉलर्स हैं हमारे पास, क्योंकि जसप्रीत बुमराह आपके लिए इंजर्ड चल रहे हैं, दीपक चाहर आपके लिए इंजर्ड चल रहे हैं, दीपक चाहर को आप ODI में खिलाते नहीं हैं। उसके अलावा जिन प्लेयर्स को आप अभी खिला रहे हो, जो वेस्ट इंडीज दौरे पर चुने गए हैं प्लेयर्स, उनको क्या आप WORLD CUP के लिए देख रहे हैं? सबसे पहले देखते हैं कि ऑप्शन क्या क्या है आपके पास। ये देखिए मोहम्मद सिराज सबसे इंप्रूव्ड बॉलर मोहम्मद सिराज हैं। ODI रैंकिंग्स में आप देख लें, टॉप टू रैंकिंग में मोहम्मद सिराज का नाम है। जसप्रीत बुमराह, अब देखिए रिपोर्ट्स के मुताबिक बुमराह को WORLD CUP से पहले फिट हो जाना चाहिए। आयरलैंड की ये जो सीरीज होने वाली है WORLD CUP से पहले, वहां जसप्रीत बुमराह जो है वो वापसी कर सकते हैं। लेकिन जसप्रीत बुमराह का हमने यही देखा था, लास्ट ईयर भी उन्होंने एक मैच खेला था और उसके तुरंत बाद जसप्रीत बुमराह इंजर्ड हो गए थे। तो WORLD CUP से पहले fully fit Jasprit Bumrah team India को चाहिए, इंडिया को चाहिए अगर हमें ये WORLD CUP जीतना है तो। जसप्रीत बुमराह आपके लिए सबसे बड़े तुरुप का इक्का रहे हैं पिछले सालों में जब जब बुमराह खेले हैं। वहीं बुमराह के अलावा मोहम्मद शमी, मोहम्मद शमी के साथ जो है TEAM INDIA लगातार जा रही है और मोहम्मद शमी TEAM INDIA के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाले हैं इस ODI WORLD CUP में भी। चाहे आप डब्ल्यूटीसी में देख लें मोहम्मद शमी की परफॉर्मेंसेज, जो दो साइकिल रही हैं। उसके अलावा ODI फॉर्मेट में मोहम्मद शमी ने बहुत अच्छी परफॉर्मेंसेज जो है वो लगातार वो दे रहे हैं, तो मोहम्मद शमी तो होने ही वाले हैं WORLD CUP की टीम में। उसके अलावा उमरान मलिक, फिर जयदेव उनादकट और वहां पर आ जाते हैं शार्दुल ठाकुर, जो कि आपके लिए ऑलराउंडर भी हैं और एक फास्ट बॉलिंग का अतिरिक्त ऑप्शन भी देते हैं। अब देखिए, अगर बुमराह फिट नहीं हो पाते हैं WORLD CUP से पहले तो ये सबसे बड़ा ब्लो होने वाला है, क्योंकि आपने टी ट्वेंटी WORLD CUP में भी बुमराह को मिस किया, जो लास्ट ईयर ASIA CUP हुआ था वहां पर भी आपने बुमराह को मिस किया। तो जसप्रीत बुमराह अगर WORLD CUP खेलते हैं तो ये सबसे बड़ी अच्छी खबर होगी TEAM INDIA के लिए। वहीं उसके अलावा आप देखें मोहम्मद सिराज होने ही वाले हैं, बुमराह वहां पर अगर फिट हो जाते हैं तो बुमराह रहेंगे, और मोहम्मद शमी, मोहम्मद शमी भी WORLD CUP आपके लिए खेलने ही वाले। लेकिन उसके अलावा अगर आप देखें तो आपके पास एक्स्ट्रा पेसर्स तो होने चाहिए, उसमें उमरान मलिक एक नाम है, जयदेव उनादकट जिन्हें आप लगातार खिला रहे हैं, WORLD CUP WTC के स्क्वाड में भी जयदेव उनादकट थे, अभी जब आप वेस्ट इंडीज दौरे पर जा रहे हैं वहां पर भी जयदेव उनादकट है। शार्दुल ठाकुर ने WTC final में बहुत अच्छा किया था। लेकिन सवाल यही है क्या उनादकट को आप WORLD CUP की टीम में रखेंगे, क्या उमरान मलिक, क्योंकि उमरान मलिक की परफॉर्मेंसेज अगर आप देखें तो कुछ खास नहीं रही हैं। जब जब उन्हें TEAM INDIA के लिए खिलाया गया है विकेट्स उन्होंने ज़रूर लिए हैं, लेकिन महंगे भी काफ़ी ज़्यादा साबित हुए हैं। और इस साल का आईपीएल में भी उमरान मलिक की परफॉर्मेंसेज अच्छी नहीं थी और इनफैक्ट सनराइजर्स हैदराबाद की टीम ने उन्हें खिलाया भी नहीं। तो क्या उमरान मलिक आपकी टीम में होंगे WORLD CUP की? ये एक बहुत बड़ा सवाल है। जयदेव उनादकट का भी बहुत बड़ा सवाल है, क्योंकि जयदेव उनादकट को आप अभी टीम के साथ लेकर तो जा रहे हैं, वो आपकी स्कीम ऑफ थिंग्स में है, लेकिन सडनली हम देखते हैं जब WORLD CUP की टीम अनाउंस होती है या बड़े टूर्नामेंट्स की टीम अनाउंस होती है, जो रेगुलर WORLD CUP से पहले या मेजर टूर्नामेंट से पहले प्लेयर्स खेल रहे होते हैं वो उस टीम में नहीं होते। तो क्या जयदेव उनादकट वहां पर होंगे? और शार्दुल ठाकुर क्योंकि ऑलराउंडर है, शार्दुल का जो चॉइस है वो डेफिनेटली BCCI कंसीडर करेगी WORLD CUP के लिए। अब अगली टेंशन जो है वो उस पर आ जाते हैं, क्योंकि आपके तीन प्रॉपर फास्ट बॉलर कौन से होंगे ये भी आपको नहीं पता है। अब कौन होने वाले हैं दो स्पिनर्स? अब देखिए, हर WORLD CUP से पहले अगर आप पिछले दो तीन WORLD CUP देख लें, ODI WORLD CUP जो हुआ, टी ट्वेंटी WORLD CUP यहाँ पर जो हुआ था लास्ट ईयर का, वहां पर रविचंद्रन अश्विन खेले थे, अक्षर पटेल वहां पर मौजूद थे, रविंद्र JADEJA वहां पर थे, चहल को आपने नहीं मौका दिया था, चहल को नहीं खिलाया था, रवि बिश्नोई को आपने मौका नहीं दिया, उन्हें सिलेक्ट नहीं किया था, कुलदीप यादव को आपने मौका नहीं दिया था। और ये WORLD CUP क्योंकि घर में होने वाला है तो स्पिनर सबसे अहम रोल प्ले करने वाले हैं इस WORLD CUP में, क्योंकि इंडिया में WORLD CUP होने वाला है और इंडियन पिचेस जो है वो स्पिन फ्रेंडली पिचेस होती हैं और जहां पर हमारे स्पिनर्स सबसे कारगर साबित हो सकते हैं। तो स्पिन ऑप्शंस देख लेते हैं कौन कौन से प्लेयर्स हैं हमारे पास। रविंद्र JADEJA जो कि आपकी टीम में होने ही वाले हैं, इस, इस नाम के ऊपर कोई शक भी नहीं होना चाहिए, कोई चर्चा भी नहीं होनी चाहिए।
रविचंद्रन अश्विन, ये बड़ा इंपॉर्टेंट नाम है क्योंकि डब्ल्यूटीसी फाइनल में अश्विन को ना खिलाना TEAM INDIA के ऊपर सबसे बड़ा भारी पड़ा हुआ फैसला था, क्योंकि आपने नहीं खिलाया था अश्विन को, जो कि आपको बहुत बड़ा नुकसान दे गया। उसके अलावा क्या आप अश्विन को स्कीम ऑफ थिंग्स में अभी भी ODI के लिए कंसीडर करेंगे, क्योंकि ODI में रविचंद्रन अश्विन नहीं खेल रहे हैं काफी टाइम से। टी ट्वेंटी WORLD CUP में जरूर अश्विन की वापसी हो गई थी। अब क्योंकि इस साल WORLD CUP जो है वो इंडिया में होने वाला है, पिचेस जो है वो स्पिन फ्रेंडली होती हैं, तो अश्विन का जो है वो एक चांस बन सकता है यहाँ पर, क्योंकि सबसे दिग्गज स्पिनर है और सबसे ज़्यादा एक्सपीरियंस अगर इस वक्त कोई TEAM INDIA में स्पिन डिपार्टमेंट में है तो वो रविचंद्रन अश्विन ही है। अश्विन के अलावा रवि बिश्नोई, रवि बिश्नोई को TEAM INDIA ने एशिया कप के बाद मौका ही नहीं दिया, वो लगातार अच्छी परफॉर्मेंसेज आईपीएल में दे रहे हैं, डोमेस्टिक में दे रहे हैं, तो रवि बिश्नोई आपके लिए एक ऑप्शन है। उसके अलावा वॉशिंगटन सुंदर आपके लिए एक ऑप्शन है जो लगातार एक समय इंजर्ड होने से पहले लगातार TEAM INDIA के साथ थे, ODI खेल रहे थे, टी ट्वेंटी खेल रहे थे और आपके लिए बल्लेबाजी में भी बहुत उपयोगी साबित हो रहे थे, तो वॉशिंगटन सुंदर आपके लिए एक ऑप्शन है। युजवेंद्र चहल और कुलदीप यादव, कुलचा की ये जोड़ी तो सबसे ज्यादा अहम है, क्योंकि बाकी आप देखें Ravindra Jadeja finger spinner, Ravichandran Ashwin finger spinner, Washington Sundar ये फिंगर स्पिनर्स हैं, लेकिन यूजी और कुलदीप ये दोनों ही आपके लिए जो हैं वो रिस्ट स्पिनर्स हैं, लेग स्पिनर है और एक चाइना मैन है जो कि इंडियन पिचेस पर एक अलग वैरायटी जो है वो लेकर आते हैं। तो यहां पर टेंशन ROHIT SHARMA के लिए ये है कि ऑप्शन मेरे पास बहुत है, टीम में भी मैं कुछ ही खिलाड़ियों को सिलेक्ट कर सकता हूं, तो आखिरकार प्लेइंग 11 में वो दो स्पिनर कौन से होंगे? एक तो रविंद्र JADEJA, क्योंकि आप उनसे बल्लेबाजी भी एक्सपेक्ट करते हो, तो ऐसे में रविंद्र JADEJA वहां पर आ जाते हैं। JADEJA के अलावा कौन होगा? क्या दो फिंगर स्पिनर्स के साथ ही TEAM INDIA जाएगी? यहां पर अक्षर पटेल का भी नाम आ जाता है, वो भी फिंगर स्पिनर है, या फिर रविंद्र JADEJA, कुलदीप यादव या रविंद्र JADEJA हो सकते हैं वहां पर, या युजवेंद्र चहल। ये बहुत बड़ी टेंशन है ROHIT SHARMA के लिए, क्योंकि इंडिया में आप खेल रहे हो तो आपके पास दो प्रॉपर स्पिनर्स और फुल टाइम स्पिनर्स जिन्हें आप लगातार पूरे WORLD CUP में खिला सकें, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अब अगली टेंशन क्या है TEAM INDIA के लिए, ये देखिए कौन होने वाले हैं बैकअप। बैकअप में कौन-कौन हो सकता है? देखिए WORLD CUP से पहले जब भी टीम अनाउंस हो रही होती है तो सिलेक्टर्स बैकअप्स के बारे में जरूर सोचते हैं, क्योंकि WORLD CUP में अगर आपका कोई प्लेयर इंजर्ड हो जाता है तो आप किसको बैकअप में रखेंगे, चाहे ओपनर्स हो, चाहे विकेट कीपर बैट्समैन हो कोई, या बॉलर्स हो, कोई भी खिलाड़ी हो, उसके बैकअप में कौन-कौन प्लेयर आ सकते हैं। तो बैकअप में कौन-कौन से प्लेयर हैं, क्या-क्या ऑप्शन होने वाले हैं TEAM INDIA के पास, उसके बारे में बात कर लेते हैं। ये देखिए यशस्वी जायसवाल, ऋतुराज गायकवाड़, अगर आप ओपनिंग की बात करते हैं तो ये दोनों आपके लिए बैकअप के तौर पर सामने आ सकते हैं, क्योंकि दोनों की फॉर्म बहुत अच्छी है और वेस्ट इंडीज दौरे पर ये दोनों ही खेलने जा रहे हैं। वहीं मिडिल ऑर्डर की बात करें तो वहां पर तिलक वर्मा का नाम है, तिलक वर्मा ने आईपीएल में बहुत अच्छी परफॉर्मेंसेज जो है वो दी हैं इस साल, और पिछले साल भी आईपीएल में कमाल की परफॉर्मेंस तिलक वर्मा ने दी थी, तो तिलक वर्मा का वहां पर एक नाम है। उसके अलावा वॉशिंगटन सुंदर आपके लिए बैकअप में शामिल हो सकते हैं। अब देखिए सुंदर का नाम यहां पर इसलिए है क्योंकि आप जितने भी स्पिनर्स हैं उनको नहीं खिला सकते हैं। आप दो चार स्पिनर्स, दो ही मेनली आप तीन स्पिनर्स, तीन स्पिन ऑप्शंस को आप WORLD CUP की टीम में रख सकते हैं, रख और रखेंगे भी। तो ऐसे में वॉशिंगटन सुंदर आपके लिए एक बैकअप के तौर पर जो है आपकी टीम में रिजर्व्स में हो सकते हैं। वहीं जीतेश SHARMA, अगर आपके पास विकेट कीपिंग ऑप्शन में अगर कोई भी इंजरी हो जाती है तो जितेश SHARMA आपके लिए रिजर्व्स में आ सकते हैं, जितेश SHARMA एक बैकअप हो सकते हैं। और Avesh Khan, fast bowling department की बात करें तो वहां पर आवेश खान का नाम है। ASIA CUP 2022 में आवेश खान खेले थे आखिरी बार और उसके बाद से TEAM INDIA में आवेश खान का नाम दोबारा नहीं आया है। और आवेश खान ने भी अभी-अभी हाल ही में आ, ये बोला है, बयान दिया था कि मैं एक्सपेक्ट कर रहा था वेस्ट इंडीज दौरे पर मेरा नाम नहीं आया था। तो लेट्स सी WORLD CUP में क्या आवेश खान बैकअप प्लेयर्स में आ सकते हैं या नहीं आ सकते हैं। तो ये पांच बड़ी टेंशनें तो हैं TEAM INDIA के पास कि कौन होगा नंबर चार पर, विकेट कीपिंग के क्या-क्या ऑप्शन होने वाले हैं, कौन-कौन आपके फास्ट बॉलर्स होने वाले हैं। लेकिन इन सभी टेंशनों से बड़ी, और मैं कह सकता हूं कि पांच टेंशनें TEAM INDIA के सामने और हैं, क्योंकि WORLD CUP से पहले आपके प्लेयर्स ही फिट नहीं हैं। तो ये फिट प्लेयर्स अनफिट प्लेयर्स के साथ कैसे TEAM INDIA खेलेगी, कैसे प्लेइंग इलेवन बनाई जाएगी जब आपके मोस्टली प्लेयर्स जो है वो फिट नहीं है। तो कौन-कौन से अनफिट प्लेयर हैं उनके बारे में बात कर लेते हैं। ये देखिए सामने सबसे पहले <clears throat> केएल राहुल का नाम वहां पर आ जाता है, श्रेयस अय्यर वहां पर आ जाते हैं। ये देखिए फाइव इंजर्ड प्लेयर्स जो TEAM INDIA के सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं, जसप्रीत बुमराह, केएल राहुल, श्रेयस अय्यर, ऋषभ पंत और प्रसिद्ध कृष्णा। देखिए जसप्रीत बुमराह की बात करें, देखिए जसप्रीत बुमराह, केएल राहुल और श्रेयस अय्यर, इनके बारे में तो रिपोर्ट्स आ रही हैं कि WORLD CUP से पहले ये प्लेयर्स जो है वो फिट हो जाएंगे। कोई आयरलैंड के दौरे पर जो है वो वापसी करेगा, कोई डायरेक्ट एशिया कप में वापसी करेगा, लेकिन जो इंजरी इनके पास है, जो इंजरी इन्हें हुई है, इतना आसान भी नहीं होने वाला है कि आप डायरेक्ट इन्हें वार्म अप मैचेस से पहले ही WORLD CUP में खिला दें। उसके बाद ऋषभ पंत, वो तो WORLD CUP से वैसे ही बाहर है, और प्रसिद्ध कृष्णा जो कि आपके लिए आ, पिछले साल लगातार खेल रहे थे, फास्ट बॉलिंग ऑप्शन थे आपके लिए, बहुत अच्छी परफॉर्मेंसेस भी दे रहे थे, 140 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से लगातार गेंदबाजी भी कर सकते हैं, वो एक ऑप्शन थे, लेकिन वो भी इंजर्ड चल रहे हैं। तो ये पांच जो प्लेयर इंजर्ड हैं ये भी आपके लिए पांच बड़ी टेंशनें हैं। तो इसीलिए हम बोल रहे हैं WORLD CUP से पहले TEAM INDIA के लिए ये दस बड़ी टेंशन, ROHIT SHARMA और राहुल द्रविड़ के सामने ये दस बड़ी टेंशन, अब इनका हल निकालना WORLD CUP से पहले बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि अगर अब काम नहीं हुआ, अगर अब TEAM INDIA ने कुछ इंपॉर्टेंट कॉल्स नहीं लिए, तो ये ICC ट्रॉफी भी आपके हाथ से निकल जाएगी। और जो सिलसिला पिछले दस सालों से चलता हुआ आ रहा है नॉकआउट्स में हार जाने का, फाइनल्स में, सेमीफाइनल्स में हार जाने का, वो इस WORLD CUP में भी आप देखेंगे और इस WORLD CUP में भी आप नहीं जीत पाएंगे। ICC ट्रॉफी जीतने का सपना जो है वो चकनाचूर एक बार फिर से हो जाएगा। इसीलिए WORLD CUP से पहले जग जाओ TEAM INDIA, ये वेकअप कॉल है। तो आप लोग भी कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर रखिएगा, कैसी लगी आपको ये वीडियो, और जो टेंशन है हमने बताई है क्या इसमें TEAM INDIA और ROHIT SHARMA के सामने कुछ और बड़े चिंताएं भी हैं, वो भी आप कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर रखिएगा। साथ ही साथ वीडियो को लाइक कीजिएगा और ऐसे ही और तमाम अपडेट्स के लिए चैनल को Subscribe करना मत भूलिएगा। तो फिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।